हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियोस, दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप चाहो तो उनको कवर कर सकते हो। And FREE Stock Market Classes, yes दोस्तों, आज के दिन इस चैनल के ऊपर एक एक्स्ट्रा वीडियो यहाँ पे आ चुका है, जरूर इस वीडियो को भी देख लेना। इस वीडियो का लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसे सेक्टर के बारे में जहाँ पे हम लोग को बहुत ही अच्छी खासी ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिल रही है। आप सभी लोगों को पता है, अलग-अलग टाइप के रिसर्च रिपोर्ट में पढ़कर आप लोगों के सामने लेकर आते रहता हूँ। बहुत सारे लोगों के डाउट भी रहते हैं, सर ये आप रिपोर्ट्स पढ़ते हो ना, ये एग्जैक्टली मिलेंगे कहाँ पे? तो दोस्तों, ये कोई एक वेबसाइट नहीं रहती है जहाँ पे आपको कोई ये डेटा मिलेगा। जो भी पर्टिकुलर, अ, मतलब अगर आपको किसी सेक्टर का, किसी सेगमेंट का रिपोर्ट पढ़ना है तो उस पर्टिकुलर, अ, सेक्टर का जो हेड रहेगा, हेड बॉडी रहेगी, उससे रिलेटेड, अ, वेबसाइट पे विजिट कर लेना, आपको सारा डेटा मिल जाएगा। जैसे कि अगर आपको bank से रिलेटेड रिपोर्ट पढ़ना है तो आप आरबीआई के वेबसाइट के ऊपर जाके कोई ना कोई रिपोर्ट आती रहती है, उसको स्टडी कर सकते हो। इंश्योरेंस से रिलेटेड कोई रिपोर्ट अगर आपको पढ़ना है तो I R D A I ये एक वेबसाइट है, वहाँ पे जाके, मतलब ये हेड बॉडीज़ है, राइट। उसी के साथ साथ अगर आपको Stock Market से रिलेटेड कोई रूल्स रेगुलेशन में चेंजेस हो रहा है तो सेबी की रिपोर्ट पढ़ लेना, तो वहाँ से हम लोग को डेटा पता चल जाता है। उसी के साथ साथ अगर आपके पास टेलीकॉम वाली कंपनी है तो ट्राई ये जो वेबसाइट है उनके ऊपर जाके आप उनसे रिलेटेड कोई रूल्स रेगुलेशन डेटा वो अपलोड करते रहते हैं, तो वहाँ से ये सारी चीज़ें हम लोग को पता यहाँ पे चल जाती है। प्लस बड़े-बड़े ब्रोकर्स रहते हैं, रेटिंग एजेंसीज रहती है, वहाँ से भी हम लोगों को ने रिपोर्ट यहाँ पे पढ़ने होते हैं। तो वही सा, सा, मतलब वहीं पे ही वो सारी चीज़ें यहाँ पे रिलीज़ होती है, वो मैं आपको यहाँ पे आसान भाषा से एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। इस वीडियो में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कहाँ से सोर्स कहाँ से, तो आप बुक भी चाहो तो उनके वेबसाइट के ऊपर जाके सारी चीज़ों को डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। रिपोर्ट किससे रिलेटेड? bank इंडस्ट्री से रिलेटेड, यस, bank सेक्टर से रिलेटेड। अभी banking में भी देखा गया ना दोस्तों, तो bank भी तीन हिस्सों में मोटा मोटी डिवाइड है। एक है सरकारी bank, एक होती है private bank, and private bank के अंदर ही हम लोग को एक और कैटेगरी देखने को मिल जाती है, स्मॉल फाइनेंस bank, SFB की अगर हम लोग बात करें तो यस दोस्तों, यहाँ पे जो रिपोर्ट है वो एसएफबी के ओर से यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो रिपोर्ट क्या है दोस्तों? Deposits of many small finance banks have rise compare to the previous year as a customer increase savings in the bank. So ये सारा डेटा फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसका इस्तेमाल हम लोग कैसे करेंगे, इसका इनडायरेक्टली जैसे मैं बोलता हूँ कि ये तो पढ़ने वाली बात हो गई, ये तो बच्चा भी पढ़ लेगा, बिटवीन the lines इसका मैसेज क्या है वो सुनने के लिए आप इधर आते हो तो वो मैं पॉइंट आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। प्लस एडिशनली बिजनेस सेगमेंट से रिलेटेड बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था, सर आप बिजनेस की बात करते हो, थोड़े से एक दो पॉइंट्स बिजनेस से रिलेटेड भी हमें बताते जाना, जब भी आप किसी शेयर के बारे में बात करते हो तो हमें भी एडिशनल पॉइंट पता चलेगा। तो कोई बात नहीं, मैं अभी हर वीडियो में कोशिश करूंगा बिजनेस से रिलेटेड कोई एक दो पॉइंट ऐड करने की। पूरा तो नहीं कर सकते क्योंकि वीडियो तो फिर एक दो घंटे की भी बन सकती है। एनीवेज, तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए data release by Indian banks association, IBA ने ये डेटा रिलीज किया। आप चाहो तो इनको भी यहाँ पे क्या कर सकते हो, ट्रैक करते रह सकते हो। ये ऐसे डेटा यहाँ पे निकलते रहते हैं। तो उन्होंने बताया कि जो ये स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इनमें लोगों ने ज़्यादा डिपॉजिट्स करके यहाँ पे रखे हुए हैं एज कंपेयर टू द बड़े बड़े private bank, as compare to the public sector banks. तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? बहुत ही सिंपल है, कॉमन सेंस वाली बात है। ये banks रिस्की है। रिस्की है ऐसा क्यों बोला जाता है? क्योंकि इनमें देखा गया तो आप चेक करोगे तो कैपिटल वो सारी चीज़ें छोटी रहती है। एंड ये ऐसा हो क्यों रहा है? interest rate, ये ज़्यादा interest rate देते हैं, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड अभी मैं आप लोगों को उसी से रिलेटेड डेटा पढ़ के यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, पहली bank यहाँ पे बताया कि AU small finance bank, so इनका डेटा देख सकते हो। 2020 के हिसाब से मैं बात करूँ तो 2020 में छब्बीस हज़ार वन सिक्सटी फोर करोड़ इतना यहाँ पे क्या था, इनके डिपॉजिट्स थे। 2021 में ये हो चुका था डेटा लगभग छत्तीस हज़ार करोड़, रफ राउंडेड फिगर ले लेते हैं। एंड 2022 में यही फिगर बढ़कर 52,585 करोड़ तक जा चुका है। मैसिव जंप, मैसिव जंप। तो ये चीज़ें हम लोग को पता चल जाती है। अभी इसमें बिटवीन द लाइंस क्या है, देखिए deposit बढ़ना मतलब क्या, bank का धंधा क्या होता है कि आप जो deposit पैसा रखते हैं, अभी ये जो 52,000 करोड़ रखा है वो यहाँ पे क्या करेंगे, 52,000 करोड़ ऑब्वियसली सामने वाली जो पार्टी आएगी उनको loan के फॉर्म में देंगे। आपको अगर वो interest देते हैं, मान लीजिए ऐसे रफली बोलता हूँ आठ टक्का देते हैं deposit के ऊपर, वो सामने वाले को यही पैसा यहाँ पे loan के फॉर्म में दे देंगे बारह टक्का के ऊपर, पंद्रह टक्का के ऊपर, डिपेंड करता है किस टाइप का loan दे रहे हैं। That's it. जो बीच में जो गैप आ गया बारह से आठ का, नेट interest इनकम, यही तो bank का धंधा होता है, सिंपल। तो यही चीज़ है दोस्तों, जितना deposit बढ़ेंगे उतना ही ये banks क्या कर सकेंगे और ज़्यादा loan यहाँ पे दे सकेंगे। ये होता है बिटवीन दी लाइंस की बात जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दी है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करें तो वहाँ पे 2020 में 7000 करोड़ के deposit आए थे, 2021 में वो बढ़कर लगभग 9000 करोड़ हो गए एंड 2022 में लगभग लगभग 13000 करोड़ के हिसाब से हम लोग को डेटा बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। तो बहुत अच्छी बात है, ये भी अपने बिजनेस को और ग्रो कर सकते हैं। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक 2020 में लगभग साढ़े दस हज़ार करोड़ के डिपॉजिट्स थे, 21 में तेरह हज़ार करोड़ से ज़्यादा चले गए एंड 2022 में अभी अठारह हज़ार के पार हम लोग को इनके deposit बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो बहुत ही अच्छी बात है। देन एक और यहाँ पे उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का भी डेटा आपके सामने रखा है, तो चलिए इसको भी पढ़ लेते हैं। 2020 में पाँच हज़ार, इक्कीस में सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार, बाईस में लगभग दस हज़ार। तो ओवरऑल यहाँ पे बात क्या पता चल रही है दोस्तों, कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन यही है कि जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है उनमें लोग ज़्यादा interest के लालच में ज़्यादा interest कमाने के लिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं, डिपॉजिट्स यहाँ पे कर रहे हैं। जितना ज़्यादा deposit यहाँ पे बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा ये स्मॉल फाइनेंस bank आगे loan दे पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा interest यहाँ पे अर्न कर पाएंगे। तो डेफिनेटली आने वाले समय में हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं स्मॉल फाइनेंस bank का परफॉर्मेंस है, आप उसके ऊपर नज़र यहाँ पे रख सकते हो। अभी मुद्दे की बात ये आ जाती है दोस्तों कि स्मॉल फाइनेंस bank में देखा गया तो Stock Market में तीन से चार कंपनीज बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बट पर्सनली मैं एक कंपनी को ही ज़्यादा ट्रैक करना पसंद कर देता हूँ। अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हैं तो आपको ऑलरेडी पता है मैं कौन से bank के बारे में बात करने वाला हूँ एंड वहाँ के भी कुछ एडवांटेज वाले पॉइंट्स बिजनेस के हिसाब से मैं आपको एडिशनली बताऊंगा, तो थोड़ी सी आपकी भी नॉलेज बढ़ जाएगी। तो कौन कौन से bank है? तो पहली है दोस्तों इक्विटास स्मॉल फाइनेंस bank. मुझे ये पर्सनली इतना खास नहीं लगता है, देखिए मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, खास नहीं लगता मतलब कोई गड़बड़ है कोई फ्रॉड है, बिल्कुल भी नहीं, ऐसी बात नहीं। रिस्क बहुत ज़्यादा है, स्मॉल मतलब देखा गया तो एक स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है। तो यहाँ पे अगर देखा गया तो पचहत्तर परसेंट के रिटर्न्स तो अभी तक अच्छे ही रिटर्न्स बने हैं, इतनी भी वाहियात नहीं है, बट इससे स्ट्रांग बेटर bank अवेलेबल है मार्केट में, तो वहाँ पे मैं जाना थोड़ा पसंद करूँगा, क्योंकि देखा गया तो रिस्क कैसे रहते हैं कि प्राइवेट bank में रिस्क थोड़ी सी कंपेरेटिवली कम रहेगी एंड जो स्मॉल फाइनेंस bank रहते हैं उनमें रिस्क ज़्यादा रहती है, राइट। सो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा नंबर वन को मैं प्रेफर करना ज़्यादा मतलब पसंद करता हूँ। तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस bank को मैं इग्नोर करता हूँ, स्टडी करने के लिए ठीक है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस bank, अभी रिटेल इन्वेस्टर तो पागल ही हो जाएंगे, अरे अट्ठाईस रुपये का स्टॉक है खरीद लेते हैं, अरे ऐसा नहीं करना है, प्राइस देख के परसेंटेज देख के, जिस दिन आपने ये नज़रिया बदला ना, आपका आधा फिफ्टी परसेंट का मार्केट से रिलेटेड मतलब हो गया, मतलब अच्छे हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप प्राइस देखोगे किधर ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, उसके हिसाब से अगर मन बना लिया ना आपने तो फिर खत्म। ये देखिए फोर्टी फाइव परसेंट यहाँ पे डाउन है। सो फिलहाल स्ट्रगल कर रहे हैं उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस bank, ये पॉइंट पता होना चाहिए। सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस bank, ये भी जस्ट अभी अभी आए हैं पिछले ही कुछ समय से, सिक्सटी थ्री परसेंट डाउन, बाप रे बाप। तो इनके बिजनेस में ना बहुत रिस्क रहता है। ये देखिए micro micro small small cap type के कंपनीज है, थोड़ा सा भी उन्नीस बीस कुछ हुआ ना मार्केट छोड़ता नहीं है इनको, राइट। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। एंड आखिरी जो bank है दोस्तों जिससे रिलेटेड थोड़ा सा आप interest के साथ आगे बढ़ सकते हो, interest मतलब स्टडी कर सकते हो, au small finance bank. अगर आप इस चैनल को फॉलो करते हो तो आपको पता ही है ऑलरेडी हम लोगों के पास ये भी था, मैं हमेशा पांच banks आपको बताते थे, पाँच प्लस वन यहाँ पे बोलता था, राइट। पाँच कौन से, H D F C, Kotak, I C I C I, Federal Bank and अगर आपको रिस्क लेना है स्मॉल फाइनेंस bank में मतलब AU small finance bank. Plus one किसके हिसाब से, वो प्लस वन रहता था यहाँ पे सरकारी bank में ही जाना है तो वर्स्ट केस में बेस्ट वाला S B I, that's it. इसके बाहर यहाँ पे मैं तो फिलहाल banking सेक्टर में जाना पसंद नहीं करता हूँ। सो स्मॉल फाइनेंस bank में बात करें तो au small finance bank अभी तक तो एक सौ तेरह परसेंट के रिटर्न्स दिए, बहुत अच्छी बात है, बट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। ट्वेंटी ट्वेंटी में क्रैश आया था तो देखिए हालत देखिए, पूरे लोग भागना शुरू कर देते, मतलब डरते हैं लोग यहाँ पे कि अगर इनका धंधा नहीं हुआ तो। कोविड में वैसे सिनेरियो भी था क्योंकि ये छोटे लोगों को स्मॉल फाइनेंस bank का नाम से ही समझ में आ जाता है, छोटे लोगों को loan देते हैं एंड कोविड में इनके मतलब जो छोटे बिजनेस थे वो बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट हुए थे, बट बाद में यहाँ पे पता चल जाता है दोस्तों इनका एक स्ट्रेंथ क्या है वो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे। इसके चलते इस bank में हम लोग को कमबैक यहाँ पे होते हुए देखने को मिला। प्लस यहाँ पे एक कॉर्पोरेट एक्शन भी हो गया, बोनस स्प्लिट भी हम लोग मतलब बोनस कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिला, तो वो भी एक एडिशनल एडवांटेज वाली बात जरूर है। So AU small finance bank को आप कंसिडर कर सकते हैं। एंड देखा गया तो इसके ही deposit fifty two थाउजेंड करोड़ प्लस जाते हुए देखने को मिले हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। सो अभी देखा गया तो au small finance bank में इसमें सबसे मेन पॉइंट कौन सा है दोस्तों, गोल्डन पॉइंट, वो है दोस्तों रिटेल banking. देखिए ये करता है रिटेल banking भी करेगा, होलसेल banking भी करेगा, ट्रेजरी ऑपरेशंस भी करेगा, अदर सर्विसेज भी प्रोवाइड करेगा, बट इसका जो हार्ट है, हार्ट कोर हार्ट है, वो है दोस्तों रिटेल banking. एंड यही रीज़न है जिसके चलते ये रिस्क कैटेगरी में भी मैंने यहाँ पे फोकस में रखा था। ये बिजनेस के हिसाब से बात हुई कि 79 टू 80 परसेंट ये जो loan देते हैं ना, ये रिटेलर्स को loan देते हैं, मतलब छोटे लोगों को loan देते हैं। एंड छोटे लोग यूजुअली loan नहीं डुबाते हैं, एंड अगर डूब भी गया तो वसूली तो हो ही जाती है, आपको तो पता ही है, आपके ओर से गारंटी ली जाती है। बड़ा प्लेयर तो उसके ओर से आप वसूली करके बता देना तो मान जाओ मैं, येस bank क्यों डूबा, कॉर्पोरेट्स को loan देते थे, सीधा डूब गया तो हज़ार करोड़, दस हज़ार करोड़, bank ही डूब गई। तो इसीलिए दोस्तों H D F C bank number one क्यों है, उसका बिजनेस मॉडल देखिए, रिटेलर्स को loan देते हैं वो। So A U small finance bank भी अस्सी परसेंट रिटेलर्स को loan देता है। उसके बाद अगर देखा गया तो ट्रेजरी में बिजनेस आता है, एंड then जो उनका होलसेल का जो बिजनेस है वो पाँच से छः परसेंट के आसपास देखने को मिल जाता है। होलसेल banking जिधर ज़्यादा रहेगी ना उधर आपने संभल कर रहना होता है। au small finance bank में ज़्यादा नहीं, पाँच छः परसेंट ही है, वो एक बहुत ही रिस्की कैटेगरी रहती है। अभी नेक्स्ट बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे सर आपको कैसे पता, कंपनी के नंबर्स ओपन कर लो, कंपनी के नंबर्स के नीचे आपको सेगमेंट वाइज रेवेन्यू मिलेगा। ये देखिए रिटेल banking में AU small finance bank 160, 158, 116। So retail banking का धंधा बहुत इनका अच्छा चल रहा है। देन ट्रेजरी से इनको नेक्स्ट पैसा यहाँ पे अच्छा मिलता है, तो ट्रेजरी का कितना है 23, 24, 31, तो ये भी बहुत ही अच्छा खासा, मतलब ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा रहता है। एंड होलसेल से इतना ज़्यादा होना भी नहीं चाहिए, होलसेल जीत मतलब पाँच छः परसेंट रहेगा फाइन, बट जो इनका मेन चीज़ क्या है रिटेल banking. तो इसीलिए रिस्क में भी देखा गया तो आप लोगों ने ऐसी चीज़ें ढूंढनी होती है कि रिटेल को ज़्यादा फोकस करते ना तो अच्छी बात है। येस bank अभी शुरू कर रहा है, बोल रहे हैं कि अभी हम लोग रिटेल के ऊपर आएंगे, तो इसीलिए दोस्तों ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। रिटेल में बहुत अच्छा खासा आप लोगों का धंधा यहाँ पे बन जाता है। बाकी देखा गया तो कंपनी का मार्केट साइज 42,000 करोड़ के आसपास का मार्केट साइज है। एक और इंपॉर्टेंट बात, स्टेट कितने स्टेट में है ये, 18 स्टेट में इनका प्रेजेंस है, प्लस दो यूनियन टेरिटरीज में भी ये कंपनी अपना काम करते हुए देखने को मिल जाती है। मतलब स्मॉल फाइनेंस bank है बट अच्छा खासा प्रेजेंस है। तो स्मॉल फाइनेंस bank की अगर हम लोग लिस्ट निकालें ना, अभी यहाँ पे स्मॉल फाइनेंस bank के हिसाब से क्या नहीं, या तो, तो उन्होंने पूरा ही पीयर कंपेरिजन के हिसाब से रखा है तो वो नीचे ही देखने को मिलेगा। बट स्मॉल फाइनेंस bank अगर आप ओपन करोगे ना सेगमेंट, तो उसमें यही नंबर वन पे यहाँ पे आ जाता है। तो इसलिए आप चाहो तो इसको भी कंसिडर कर सकते हो। अगेन कहना चाहूँगा ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, स्टडी पर्पस के लिए जो नंबर वन रहेगा सेगमेंट के हिसाब से वो तो मैं आप लोगों को बताऊंगा ही बताऊंगा। तो ये चीज़ आप लोगों ने यहाँ पे करनी है। प्लस अगर आप लोग यहाँ पे चेक करोगे कि, अ, और कौन कौन सा डेटा, शेयर होल्डिंग पैटर्न, देखिए banking में आप लोगों को शेयर होल्डिंग प्रमोटर जो रहेंगे ना वो साठ सत्तर परसेंट देखने को नहीं मिलेंगे। आरबीआई का रूल है मैक्स टू मैक्स पच्चीस छब्बीस परसेंट, दैट्स इट, राइट. बाकी सब F I S D S का ही यहाँ पे राज्य रहता है एंड पब्लिक का, राइट। तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। सो, आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। सिर्फ आपको एक काम करना है, आपका नाम एंड लिंक के थ्रू आपने कौन सा अकाउंट ओपन किया ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे, जिसके कारण आप Stock Market को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।